हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राहुल और आपका फिर से अपने YouTube channel target board exam में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, फाइनली आपका जो हिंदी का पेपर है वह हो गया है। आई होप आप सभी लोगों का जो हिंदी का पेपर है बहुत ही अच्छा गया होगा। और मैंने देखा है यह पेपर बहुत ज्यादा डिफिकल्ट इस बार का पेपर नहीं बना है। तो इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को इसका सॉल्यूशन बताने वाला हूं। तो जिस भी जिले का 801 एडी यह सेट जिस भी जिले का होगा वहां के सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, और जहां का नहीं भी है वहां के भी विद्यार्थियों को इस पेपर को ध्यान से देख लेना है, क्योंकि जो सेट होते हैं ज्यादातर जो क्वेश्चन होते हैं सेट के, मतलब आपके यूपी में सात सेट होते हैं पेपर के, तो सभी सेट के कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो एक समान होते हैं। ठीक है, तो मैं सॉल्यूशन आपको बताऊंगा और आपको अपना उत्तर मिलाना है कि आखिर हमारा कितना उत्तर सही है और कितना गलत है, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आखिर आपकी हिंदी में सत्तर में कितने नंबर आएंगे। ठीक है, तो समय कितना होता है, तीन घंटे पंद्रह मिनट का होता है, पूर्णांक आपका सत्तर नंबर का होता है। नोट दिया है कि प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। तो पहले का क क्वेश्चन है, सबसे पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। इसमें चार जो कथन दिए गए हैं इनमें से कोई एक कथन सही है, आपको पहचान कर लिखना है कि आखिर कौन सा कथन जो है सही है। ठीक है, पहला है कि त्रिवेणी रामचंद्र शुक्ल का कहानी संग्रह है, दूसरा है इंद्रजाल जयशंकर प्रसाद का प्रसिद्ध उपन्यास है, तीसरा है शिक्षा और संस्कृति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की रचना है, और चौथा है अजंता डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय का नाटक है। तो इसका तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, शिक्षा और संस्कृति जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की रचना है। तो कुछ विद्यार्थी कहेंगे त्रिवेणी भी तो रामचंद्र शुक्ल की रचना है, रचना तो है, लेकिन इसमें देखिए विधा कौन सा दिया है, कहानी संग्रह। ठीक है, तो रचना तो है त्रिवेणी, लेकिन विधा कहानी संग्रह नहीं है। इसी प्रकार इंद्रजाल जो है जयशंकर प्रसाद की रचना है, लेकिन उपन्यास विधा नहीं है। लेकिन इसमें जो शिक्षा और संस्कृति है वह दिया है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की रचना है, यह डायरेक्ट दे दिया है कि रचना है, तो यही आपका करेक्ट आंसर है कि शिक्षा और संस्कृति जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की रचना है। इसी प्रकार अजंता है, तो यह भी आपका ऑप्शन जो है गलत है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, देखिए बहुत ज्यादा इजी है, ज्यादा डिफिकल्ट इस बार का पेपर नहीं बना था आपका। दूसरा क, ख क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक कृति के रचनाकार का नाम लिखिए। इसमें चार कृति दिया गया है, आपको किसी एक कृति के रचनाकार का नाम लिखना है। जैसे ठलुआ क्लब, ठलुआ क्लब के जो रचनाकार हैं वह है बाबू गुलाब राय। कौन है? बाबू गुलाब राय। दूसरे हैं भूले बिसरे चित्र, इसके जो रचनाकार हैं वह है भगवती चरण वर्मा। कौन है? भगवती चरण वर्मा। तीसरा है आहुति। ठीक है, आहुति के जो रचनाकार हैं वह है इला चंद्र जोशी। कौन है? इला चंद्र जोशी। और निर्मला के जो रचनाकार हैं वह है मुंशी प्रेमचंद्र। ठीक है, तो मैंने आपको चारों कृतियों के रचनाकार को बता दिया है। आपने किसी का भी लिखा होगा तो आपको पता चल गया होगा कि हमारा जो आंसर है, जो उत्तर है वह करेक्ट है या इनकरेक्ट है। ठीक है, तो ठलुआ क्लब के रचनाकार बाबू गुलाब राय, भूले बिसरे चित्र के रचनाकार भगवती चरण वर्मा, आहुति के रचनाकार इलाचंद्र जोशी और निर्मला के जो रचनाकार है मुंशी प्रेमचंद्र। अगला क्वेश्चन पूछा गया है पेपर में कि आत्मकथा विधा की किसी एक रचना का नाम लिखिए। तो आत्मकथा विधा की किसी एक रचना का नाम हो जाएगा क्या भूलूं क्या याद करूं, जिसके रचनाकार हैं हरिवंश राय बच्चन जी। ठीक है, तो आत्मकथा विधा की क्या रचना का नाम है, क्या भूलूं क्या याद करूं। और इन सभी क्वेश्चंस को मैंने अपने चैनल पर बताया है, अगर आपने हमारी सारी वीडियो अच्छे से देखी है तो आपको इन सारे क्वेश्चंस में प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि कलम का सिपाही किस गद्य विधा पर आधारित रचना है, तो यह जीवनी गद्य विधा पर आधारित रचना है। अगला प्रश्न है हमारा कि निराला की साहित्य साधना के लेखक का नाम लिखिए। तो निराला की जो साहित्य साधना के लेखक हैं वह है रामविलास शर्मा। कौन है? रामविलास शर्मा। अगला हमारा प्रश्न है दूसरे का क कि द्विवेदी युग के किसी एक कवि का नाम लिखिए। इन सारे क्वेश्चंस को मैंने अपने चैनल पर बताया है, अगर आपने सभी वीडियो को ध्यान से देखा है तो आप समझिए कि आपके सत्तर में सत्तर अंक पाने से कोई नहीं रोक सकता है। ठीक है, तो द्विवेदी युग के किसी एक कवि का नाम, तो द्विवेदी युग के जो कवि हैं वो पहले हो जाएंगे मैथिली शरण गुप्त और एक कवि हो जाएंगे राम नरेश त्रिपाठी। लेकिन आपको एक कवि का ही नाम लिखना है, तो मैं आपको दो बता देता हूं, अगर आप दो में से कोई भी एक लिख दिए हैं तो आपका जो उत्तर है वह करेक्ट है। एक हो जाएंगे मैथिली शरण गुप्त और एक हो जाएंगे राम नरेश त्रिपाठी। ठीक है, अगला हमारा प्रश्न है कि भारतेंदु युग की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। इस क्वेश्चन को भी मैंने अपने चैनल पर बताया है, इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा कि प्रयोगवादी कविता की दो प्रमुख विशेषताएं लिखिए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसका दो विशेषताएं हो जाएगा। पहला जैसे हो जाएगा विद्रोह का स्वर, ठीक है, दूसरा हो जाएगा कुंठा एवं निराशा के स्वर। पहला विद्रोह का स्वर, दूसरा कुंठा एवं निराशा के स्वर। तो सारे क्वेश्चंस बहुत ही इजी है, आप यहां से दस नंबर बहुत ही आसानी से पा सकते हैं अगर आप साल भर अच्छे से तैयारी किए हैं। ठीक है, अब यहां से तीसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है गद्यांश से कि निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इसमें दो गद्यांश दिया रहता है, किसी एक गद्यांश पर आपको उसका प्रश्न का उत्तर देना है, संदर्भ लिखना है और उसका व्याख्या करना है। ठीक है, तो पहला गद्यांश है कि विश्वास पात्र मित्र से बड़ी रक्षा भारी रक्षा रहती है। तो यह जो गद्यांश है यह मित्रता नामक चैप्टर से लिया गया है, जिसके जो लेखक हैं वह है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो आप लोग इन्हीं का हल कर लीजिएगा। ठीक है, जिसे आप देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि उपर्युक्त गद्यांश का ससंदर्भ लिखिए, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए और हमें अपने मित्रों से क्या आशा रखनी चाहिए। छह नंबर का यह क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला इसी में ख क्वेश्चन पूछा जाता है कि आज ज्ञान, आज विज्ञान मनुष्यों के हाथों में अद्भुत और अतुल शक्ति दे रहा है। यह जो गद्यांश है यह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का है। ठीक है, तो इसको भी आप लोग हल कर सकते हैं। इसमें भी तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं। उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए और लेखक ने गद्यांश में क्या संदेश देना चाहा है, इस प्रश्न का उत्तर आपको गद्यांश में ही मिल जाएगा। अगला प्रश्न हमारा चौथा नंबर है कि निम्नलिखित पद्यांशों में से किसी एक पद्यांश की संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए। तो यह जो पद्यांश है उधो मोहि ब्रज बिसरत नाही, यह सूरदास का पद्यांश है। अगर आपने अच्छे से तैयार किया है, आप अगर व्याख्या करना जानते हैं, अर्थ लिखना जानते हैं, तो आपको कठिनाई नहीं होने वाली है, आप लिख सकते हैं। अगर यह नहीं आता है तो इसका भी आंसर लिख सकते हैं कि सच्चा प्रेम वही है जिसकी तृप्ति आत्मबलि पर हो निर्भर। यह स्वदेश प्रेम से लिया गया है। कहां से? स्वदेश प्रेम से लिया गया है, जिसके जो लेखक हैं, कवि हैं, राम नरेश त्रिपाठी हैं। कौन है? राम नरेश त्रिपाठी। तो सारे क्वेश्चन बहुत इजी हैं, आप बहुत ही अच्छे अंक ला सकते हैं। अगला प्रश्न है हमारा कि निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय दीजिए तथा उनकी एक रचना का नाम लिखिए। तो अगर आपको रामचंद्र शुक्ल का याद है तो उनका भी लिख सकते हैं और जयशंकर प्रसाद का याद है तो उनका भी लिख सकते हैं। और मैंने बताया था कि सिर्फ आपको दो ही लोगों का याद करना है, रामचंद्र शुक्ल और जयशंकर प्रसाद का। ठीक है, अगला प्रश्न है कि कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय लिखना है, तो मैंने बताया था कि तुलसीदास का याद कर लीजिएगा। तो देखिए तुलसीदास का आ गया। फिर अगला क्वेश्चन है संस्कृत से, निम्नलिखित संस्कृत गद्यांश का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। मैंने यह भी बताया था कि कौन कौन चैप्टर महत्वपूर्ण है, कहां से गद्यांश आने की संभावना। मैंने तीन चैप्टर आपको बताया था, वाराणसी, भारतीय संस्कृति और एक क्या है, जीवन सूत्राणी। ठीक है, तो देख सकते हैं यहाँ पर वाराणसी नामक चैप्टर से यह गद्यांश आया है। इयम नगरी विविध धर्माणाम संगम स्थली, महात्मा बुद्ध, तीर्थंकर, सभी मैंने आपको बताया था। ये इस गद्यांश को भी मैंने बताया था कि मोस्ट आईएमपी है, इसको आप जरूर याद कर लीजिएगा। आपकी कल परीक्षा, कल आपका परीक्षा था, उसकी एक दिन पहले के ही वीडियो में मैंने आपको बताया था। ठीक है, नहीं तो अथवा हम इसको भी कर सकते हैं, माता गुरुतरा भूमि खात पितोष तरस्तता मनम शीघ्रतम वातात चिंता बहुत रीत बहुत इजी क्वेश्चन है। अगला देखिए, यहाँ से कोई एक श्लोक लिखना है, आप श्लोक लिख सकते हैं जैसे सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मां कश्चित् दुख भाग भवेत्। बहुत इजी है। ख क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में लिखिए। वाराणसी नगरी कस्य कूले स्थिता, गंगाया तटे कूले स्थिता। ठीक है, इसका एक लिख सकते हैं, भारतीय संस्कृति मूलम किमस्ति, तो विश्वस्य द्रष्टा ईश्वर एक एव इति भारतीय संस्कृति मूलम अस्ति। ठीक है, तो दो क्वेश्चन ही आपको हल करना था। फिर यहाँ से आठवें का क, ख और ग यह तो हर साल ही पूछा जाता है, इसे आप हल कर सकते हैं। इसी प्रकार नौवें का क है, उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाइए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप बना सकते हैं। जैसे अ से अविश्वास हो जाएगा, अधि से अधिकार हो जाएगा, अनु से अनुशासन हो जाएगा। किन्हीं तीन के मेल से आपको बनाना है, तो अ से अविश्वास, अधि से अधिकार, अनु से अनुशासन। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा कि प्रत्यय बनाना है किन्हीं दो के मेल से, जैसे वट से हो जाएगा बनावट, लिखावट, आई से हो जाएगा पढ़ाई लिखाई, ऐसे बहुत सारे बन सकते हैं। यहाँ पर समास विग्रह करना है, जैसे माता पिता, माता और पिता, त्रिनेत्र, तीन नेत्रों वाला, बहुत ईजी है। उसी प्रकार निम्नलिखित शब्दों में से किन्हीं दो शब्दों के तत्सम रूप लिखना है, कान का कर्ण हो जाएगा, हाथ का हस्त हो जाएगा, बहुत ईजी है, बहुत ज्यादा कठिन नहीं है। और मैंने सब कुछ बताया था, अगर सारी वीडियो को ध्यान से आप देखे हैं तो आपको प्रॉब्लम किसी भी क्वेश्चंस में नहीं होने वाली है। किन्हीं दो शब्दों के दो दो पर्यायवाची लिखना है, आप लिख सकते हैं यहाँ से भी।
दो के संधि विच्छेद करना है, इति धन आदि इत्यादि, प्रतिधन उत्तरम प्रत्युत्तरम, ठीक है, तो दो ही का करना है आपको। निम्नलिखित शब्दों के पंचमी विभक्ति बहुवचन में रूप लिखिए। फल का भी मैंने बताया है, मति का बताया है, नदी का भी बताया और मधु का भी आपको बताया गया है इस चैनल पर। फिर यहाँ से धातु लकार पुरुष वचन सब लिखना है, ये तो हर साल पूछे जाते हैं, ये सात आठ से ही आप पढ़ते आ रहे हैं तो इसमें प्रॉब्लम तो नहीं होने वाली है, ठीक है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है अनुवाद कीजिए संस्कृत में। तो संस्कृत में भी आप अनुवाद अच्छे से कर सकते हैं। अगर आपने मेरी वीडियो को देखा है कि आप हिंदी से संस्कृत में अनुवाद कैसे कर सकते हैं, तो देखिए ये जो अनुवाद है ये तो वायरल अनुवाद है, बहुत ज्यादा ये पूछा जाता है कि पेड़ से पत्ते गिरते हैं, तो इसको तो आप याद भी रख सकते हैं कि वृक्षात पत्राणि पतंती। उसी प्रकार विद्या सभी सब धनों में प्रधान है, विद्या सर्वेषु धनेषु प्रधानम अस्ति, बहुत ज्यादा इजी है, थोड़ा सा भी कठिन नहीं है। यहाँ से आप किसी एक विषय पर निबंध लिख सकते हैं। निबंध तो कोई रटने की चीज नहीं है, निबंध आपको बनाकर ही लिखना है, तो जिस पर आपको अच्छे से आ रहा है उस पर आपको लिख देना है, तो आप लिखे ही होंगे, ठीक है। तो यहाँ से जो निबंध है उस छह नंबर का पूछा जाता है। फिर जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वह है कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर दीजिए। तो आपके जिले का जो भी खंड काव्य होगा आपको उसको हल कर लेना है, ठीक है। तो यही आपका क्वेश्चन पेपर है, बहुत ज्यादा कठिन भी नहीं बना था, मीडियम ही था। अगर आप अच्छे से तैयारी किए हैं तो आपको थोड़ा भी कठिन नहीं लगा होगा, ठीक है। तो मैंने आपको सॉल्यूशन बता दिया, तो आप यहां से अपने आप को जांच सकते हैं कि आखिर हमारा जो कितना प्रश्न सही है और कितना प्रश्न गलत है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।